कि इसे लेफ्ट में लेना है control L, control E centre, control L left. तो कंट्रोल एम सेलेक्ट करो, control M M M M enter. Aamir Khan ने थ्री इडियट में यूज़ किया ये ट्रिक, अगर आपने वो मूवी ध्यान से देखा है तो। कंट्रोल पी प्रिंट करना है फाइल को, तो ये प्रिंट प्रीव्यू मोड आ जाता है कंट्रोल पी से। कंट्रोल टी ये टेबल में कन्वर्ट हो रहा है और इसके बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं। देखिए दोस्तों, आप कंप्यूटर बिगिनर्स हो या कंप्यूटर एक्सपर्ट हो, आपको कीबोर्ड में एक्सपर्ट बनने के लिए कीबोर्ड की Shortcut keys पता होनी चाहिए। तो इस विडिओ में मैं आपके लिए लेके आया हूँ कंट्रोल के साथ ए का कॉम्बिनेशन, कंट्रोल के साथ बी का कॉम्बिनेशन, मतलब control A B C D E F G. अगर आप प्रेस करते हो कंट्रोल के साथ, control A to Z shortcut keys मैं इस विडिओ में आपको प्रैक्टिकली प्रेस करके दिखाऊंगा, एक एक की को दबा दबा के दिखाऊंगा। मैं थ्योरेटिकल बात नहीं करता हूं, मैं प्रैक्टिकल पढ़ाता हूं। तो ये प्रैक्टिकल अगर आपको सीखना है कंट्रोल ए से लेकर कंट्रोल जेड कैसे यूज किया जाता है कंप्यूटर के अंदर, तो चलिए इंतजार किस बात का। मैं सतीश कंप्लीट Technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। लेट्स बिगिन। साथ ही मैं इस विडिओ में एक अनाउंसमेंट आपके लिए खास अनाउंसमेंट भी करना चाहूँगा। इस विडिओ को शुरू करने के पहले वो अनाउंसमेंट ये है कि आजकल शॉर्ट्स का ज़माना है, तो मैंने भी एक टेक्निकल शॉर्ट्स का चैनल ओपन किया है, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जहाँ पे Technology के अलग अलग वीडियोस आपको शॉर्ट में मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ, अलग अलग शॉर्ट में मिलेंगे। बहुत सारे टिप्स मैं सिक्सटी सेकेंड्स के अंदर आप वहाँ पर बताने वाला हूँ। तो आप घर बैठे बैठे एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा। मेरा चैनल है, आपको आपको कुछ वैल्यू ऐड करने वाले कंटेंट ही मिलेंगे, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा उसे भी। मैं कंट्रोल ए से लेकर कंट्रोल जेड तक जो Shortcut keys होती है वो भी आपको बताना चाहूँगा, ताकि आपको नॉलेज हो जाए कि भाई इसका यूज़ हम कब कर सकते हैं। कंट्रोल ए का इस्तेमाल वर्ड के अंदर होता है सिलेक्ट ऑल के लिए। वर्ड के अंदर ही नहीं, आप एक्सेल के अंदर, पावर पॉइंट के अंदर, कहीं पे भी आप, आप विंडोज़ एक्सप्लोरर पे भी हो, यहाँ पे हो, डेस्कटॉप पे हो, आप कंट्रोल ए बटन प्रेस करो, पूरे के पूरे फाइल्स एक साथ सिलेक्ट होकर आप डिलीट कर सकते हैं, जो भी करना है कर सकते हैं आप उन फाइल्स के साथ। Control A select all, right. Control B, ये जो टेक्स्ट सिलेक्टेड है कंट्रोल बी से ये बोल्ड हो जाएगा। यहाँ पे आते हैं, इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ मैं, कंट्रोल बी बटन प्रेस करता हूँ, बोल्ड हो जाएगा, राइट। बोल्ड मतलब थोड़ा सा हट्टा कट्टा होता है, जाड़ा हो जाता है, <laughs> दिखाई दे रहा है आपको। तो ये सारा का सारा बोल्ड नहीं करना है। सपोज आपको कोई वर्ड पे हाईलाइट करना है, लोगों को दिखाना है इस वर्ड पे ज़रा थोड़ा सा ध्यान ला लेके आना है उनका, तो आप इसे बोल्ड कर सकते हैं। आपने अगर बुक्स पढ़े तो आपने देखा होगा कुछ वर्ड बोल्ड रहते हैं भाई, तो वो आपको पता चला होगा, उसको सिलेक्ट करके आपको बोल्ड करना है। इस वाले पैराग्राफ को आपको रिपीट लिखना है तो भाई कंट्रोल सी प्रेस करो, कॉपी होगा, लेकिन ये आया नहीं रिपीट, ये तभी आएगा जब आप कंट्रोल वी प्रेस करोगे, वी वेलोसिटी वाला V, control V, control V paste, control C, याद रखिए कंट्रोल सी कॉपी। मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल सी प्रेस करूंगा, कॉपी होगा, कंट्रोल वी जब प्रेस करूँगा तो ही ये पेस्ट होगा, यानी उसका रिपीटेड कॉपी आएगा। जो आपने कॉपी किया हुआ टेक्स्ट है वो जाता कहाँ पे फिर कंट्रोल सी करने के बाद वो आता है क्लिप बोर्ड के अंदर। यहाँ पे क्लिप बोर्ड है, क्लिप बोर्ड के ऊपर मैं भी मैंने वीडियो बनाया ऑलरेडी, लर्न मोर चैनल के ऊपर है, आपको मिल जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जो जो वीडियोज़ मैंने बोले हैं। मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, इसे यहाँ पे मैं कॉपी करता हूँ। ये देखिए कॉपी करने के बाद क्लिप बोर्ड में आ जाता है। जितने भी टेक्स्ट को आप सेलेक्ट करोगे कंट्रोल सी से ये क्लिप बोर्ड में आ जाता है, right. So control C copy होता है, कंट्रोल वी से पेस्ट होता है, कंट्रोल डी से क्या होगा, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट होगा। लेकिन एक मिनट रुको, अगर आप वर्ड में डायरेक्टली कंट्रोल डी प्रेस करते हो तो ये फॉन्ट डायलॉग बॉक्स लेगा, ये डुप्लीकेट नहीं करेगा, क्योंकि उसको डुप्लीकेट के लिए कुछ मिला ही नहीं है, आपको कुछ लेना पड़ेगा। अगर आपने कोई शेप ड्रॉ किया है, कोई पिक्चर लिया, कोई फोटो, मतलब पिक्चर फोटो एक ही हो गया, जो भी लिया आपने उसको आप सिलेक्ट करके कंट्रोल डी प्रेस करते हो तो डुप्लीकेट। क्या बात है, control D duplicate. Word, Excel, PowerPoint में चीज़ें डुप्लीकेट करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। इवन पावर पॉइंट में, पावर पॉइंट मेरा ओपन ही है, तो इस लास्ट स्लाइड को सिलेक्ट करके मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आपको डुप्लीकेट दिखाई दे, कंट्रोल डी उसी स्लाइड का डुप्लीकेट। तो पावर पॉइंट में स्लाइड डुप्लीकेट करने के लिए या फिर इमेजेस या फिर चार्ट, जिसको भी डुप्लीकेट करना है, कंट्रोल डी। एक्सेल में कंट्रोल डी का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल होता है। यहाँ पे एक कंटेंट है, ये सपोज एग्जांपल ले लो, यहाँ पे एक कंटेंट लिखा गया है और इसी कंटेंट को मुझे रिपीट करना है, कंट्रोल डी। क्या बात है, राइट, आ गया। आप फार्मूला भी रिपीट कर सकते हैं। सपोज आपके पास कोई फार्मूला यहाँ पे टाइप किया हुआ है, आपने सपोज दिस सेल कुछ भी कर लिया, ऐसा आपने फार्मूला कर लिया और यहाँ से लेकर ये जो फार्मूला दिया है ना ऊपर का, वही नीचे आना चाहिए, कंट्रोल डी। ये देखिए फार्मूला, वही फार्मूला कंट्रोल डी से आ जाता है। सो कंट्रोल डी आपको पता चला एक्सेल में क्या होता है, फिल डाउन इसे बोला जाता है, सेम फार्मूला फिल डाउन हो जाएगा। Okay, that's it. Control D duplicate तो हमने देख लिया। Control E flash fill Excel में इस्तेमाल होता है, अगर आपने नहीं किया तो इसका इस्तेमाल एक्सेल में ज़रूर कीजिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और इसके ग्यारह मैजिक का एक वीडियो मैंने बनाया अलग अलग फ्लैश फिल से। एक मैजिक मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि भाई एक्सेल में यहाँ पे आपने एक टेक्स्ट लिखा है जो कि यहाँ पे सपोज नाम ही लिख देता हूँ मैं, और मैंने नाम लिखा है सतीश ढवले, लेकिन स्मॉल में लिख दिया, स्मॉल में लिख दिया, दो तीन नाम लिख देता हूँ मैं फटाफट यहाँ पे। अभी आपको क्या करना है कि ये जो नाम लिखे हैं ना आपको कैपिटल में चाहिए सारे के सारे, आपने स्मॉल में लिखे तो इसके लिए आपको फॉर्मूला नहीं लगाने की ज़रूरत, आप सतीश ढवले लिख दो, ओके, और बस कंट्रोल ई बटन दबा दो। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। आपको ये प्रॉपर केस में चाहिए, आप इस तरह से स्मॉल में प्रॉपर केस मतलब एस कैपिटल लिखना है आपको और डी कैपिटल लिखना है, तो इस तरह से प्रॉपरली लिखो आप उसे, कंट्रोल ई बटन जैसे आप लिखोगे उसी फॉर्मेट में सारे नाम आ जाएंगे। आपको सतीश अलग करना है तो सतीश लिखो और कंट्रोल ई दबा दो, क्या हो रहा है, सतीश अजय अलग, आपको ढवले अलग चाहिए, ढवले हम बोल सकते हैं उसको, तो यहाँ पे मैं ढवले लिख देता हूँ और कंट्रोल ई दबा देता हूँ। ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है कंट्रोल ई से, ये फ्लैश फिल होता है एक्सेल में, और वर्ड में होता है कंट्रोल ई से सेंटर अलाइनमेंट, यानी कि यहाँ पे मैंने लिख दिया एक चैप्टर और मैं इसे लेना चाहता हूँ सेंटर में, तो इसे सेलेक्ट करूँगा, सेलेक्ट करो पहले इसे ऐसे, कंट्रोल ई, Central alignment, right. Control E तो हमने जान लिया, अब कंट्रोल एफ के बारे में जानते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ ढूंढनी है मुझे, बहुत बड़ा पैराग्राफ है और मुझे किसी का नाम ढूंढना है, कुछ भी ढूंढना है, तो मैं कंट्रोल एफ बटन दबाऊंगा। यहाँ पे बोल रहा है कि क्या ढूंढना चाहते हैं आप। मैं ढूंढना चाहता हूँ यहाँ पे स्मार्ट वर्ड कहाँ कहाँ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मार्ट वर्ड आ चुका है, कहाँ पे है, राइट। और मैं देखना चाहता हूँ वर्ड कहाँ पे, बस वर्ड कहाँ कहाँ है वर्ड, देखिए सब जगह पे वो हाईलाइट हो रहा है। तो ऐसे आप यहाँ पे स्मार्टली वर्ड को फाइंड आउट कर सकते हैं। पूरा पूरा फाइंड करना है वर्ड तो फाइंड के लिए आप कंट्रोल एफ दबा सकते हैं, और वर्ड को रिप्लेस करना है तो आप कंट्रोल एच दबा सकते हैं। जैसे यहाँ पे सपोज बहुत बार लिखा गया है, मैं कोई भी नाम लिख देता हूँ, suppose Anil is good boy, ऐसा मैं एक सेंटेंस लिख देता हूँ, और मुझे इसमें जितनी भी बार अनिल लिखा है उसको सब जगह पे अनिल को चेंज करना है, right. Anil is good boy मैंने लिखा है, अनिल को चेंज करके सुनील लिख देना है, कुछ भी लिखना है। तो मैं कंट्रोल एच बटन प्रेस करूंगा, कंट्रोल एच रिप्लेस, याद रखिए मैं फाइंड के साथ रिप्लेस तुरंत बता रहा हूँ क्योंकि एफ के बाद जी आता है बीच में, जी मैं बाद में बताऊंगा। पहले कंट्रोल एफ फाइंड, फिर रिप्लेस मैं तुरंत इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वो वर्ड, वर्ड को ढूंढ के यहाँ पे रिप्लेस करेगा। ये दोनों ज़्यादा यूज़ होते हैं, फाइंड और रिप्लेस एक साथ, इसलिए मैं रिप्लेस तुरंत बता रहा हूँ। तो अभी मुझे क्या करना है कि यहाँ पे जो अनिल लिखा है या फिर गुड, यहाँ पे जो गुड लिखा है उसको मैंने कर दिया बैड, राइट, और रिप्लेस ऑल कर दिया। यहाँ पे देखिए गुड की जगह bad, replace all done, we made four replacement, एक साथ सारे वर्ड बैड हो गए, मतलब गुड के बैड हो गए। और बॉय की जगह अगर आप गर्ल लिखना चाहते हो तो फाइंड आउट में आप बॉय लिखोगे और रिप्लेस विथ में आप गर्ल लिखोगे और रिप्लेस ऑल बटन पे क्लिक करोगे और मैजिक देखोगे, भाई अनिल इज बैड गर्ल। मैं नहीं कह रहा हूँ, कंप्यूटर कह रहा है। अगर अनिल किसी का नाम है तो सॉरी भैया। <laughs> ओके, तो यहाँ पे ये जो है ना, आमिर खान ने थ्री इडियट में यूज़ किया ये ट्रिक। अगर आपने वो मूवी ध्यान से देखा है तो उस टाइम पे पॉज करो जो जहाँ पे आमिर खान अभी देख रहे हो कभी भी, तो आमिर खान जहाँ पे वो रिप्लेस करता है ना, तो वो find and replace option use करता है। वो क्या रिप्लेस करता है वो सब आपको पता है, लेकिन कंट्रोल एच यूज़ किया था आमिर खान ने, ये मैं आपको बता रहा हूँ। कंट्रोल एच आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बहुत सारी जगह पे इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप पुराना एग्रीमेंट बदलना चाहते हैं, वहाँ पे ईयर बदलना चाहते हैं, उसमें जितने भी ईयर दिया है 2021 है तो 2000 उसको 22 करना चाहते हो, तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं कंट्रोल एच। ये एक, एक शॉर्टकट की है जिससे बहुत बड़ा टाइम आपका सेव होता है, right. You don't have to find that word की कहाँ कहाँ लिखा है, वो फाइंड भी करेगा, रिप्लेस भी कर लेगा। So control F find, control H G replace, control H replace. अभी कंट्रोल जी के बारे में जानते हैं। कंट्रोल जी गो टू, और एफ फाइव से भी गो टू होता है, ये मैंने आपको बताया था। एफ फाइव अगर आप प्रेस करते हो तो गो टू आता है, कंट्रोल जी से भी गो टू आता है। गो टू से हम कोई भी पेज पे जंप कर सकते हैं। यहाँ पे पेज नंबर डालो, एंटर करो, पेज नंबर है तो वो आ जाएगा directly. Go to, control G go to. Excel में भी गो टू होता है, वर्ड में भी गो टू होता है, पावर पॉइंट में भी गो टू होता है। Go to, go to, go to, जहाँ पे जाना है जाओ। ओके, उसके बाद आता है कंट्रोल आई। इसको आप इटैलिक करना चाहते हैं, कंट्रोल आई।
वर्ड को थोड़ा सा टिल्ट कर रहा है italic right control I control I control I control I italic word के अंदर कंट्रोल जे जस्टिफाई अलाइनमेंट यानी यहाँ पे पैराग्राफ अगर आप देखोगे तो लेफ्ट में अलाइन है राइट में नहीं है। तो इस पैराग्राफ को मैं पूरा सिलेक्ट करता हूँ कंट्रोल जे करता हूँ। देखिए, अब देखिए लेफ्ट साइड में भी देखिए, आप दोबारा देखिए कंट्रोल जे राइट साइड में भी देखिए लेफ्ट साइड में भी देखिए। लेफ्ट में तो पहले से रहता है राइट में भी अलाइन हो गया। Control J justify alignment press करके देखिएगा। मैं चाहता हूं कि भाई सपोज एक्सेल में हम आते हैं, यहाँ पे मैं चाहता हूँ कोई फाइल में लिंक करूँ, कोई वेबसाइट में लिंक करूँ, तो यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करूँ वो फाइल पे मैं चला जाऊँ, मेरी इंपॉर्टेंट फाइल है उस पर मैं चला जाऊँ। तो मैंने फाइल का नाम लिख दिया यहाँ पे जो भी है, कंट्रोल के बटन प्रेस कर दिया और उस फाइल को यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। जो भी फाइल आप दिखाना चाहते वो फाइल आप यहाँ से दिखा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एच टी एम एल का कोई भी फाइल ले लिया, ये H T M L forms, okay. अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, हाइपर लिंक हो गया यहाँ पे, ये देखिए H T M L forms यहाँ पे ओपन हो गया, राइट। तो ये आपको डेफिनेटली समझा होगा। कंट्रोल के, कंट्रोल के मतलब हाइपर लिंक देना, वर्ड में भी कर सकते हैं, एक्सेल में भी। उसके बाद वर्ड के अंदर अगर आपने किसी टेक्स्ट को सेंटर में ले चुके हैं आप, यहाँ पे देखिए इसे लेफ्ट में लेना है, control L, control E centre, control L left. अब रह गया कंट्रोल आर, वो है राइट, राइट में लेना है तो control R, control L left, control E centre. याद रखिए अलाइनमेंट के लिए control L, control E, control R और कंट्रोल जे ये अलाइनमेंट के लिए यूज होते हैं, और ये चारों भी मैंने बता दिए एक साथ। कंट्रोल एम के बारे में जान लेते हैं। अगर इस पैराग्राफ को मुझे थोड़ा सा आगे लेना है, इंडेंट लेना है, इसका इंडेंट बढ़ाना है, तो कंट्रोल एम सेलेक्ट करो, control M M M M indent. यहाँ पे लेफ्ट साइड में मुझे कुछ इमेज रखनी है या प्रिंट के बाद यहाँ पे कुछ काम करना है, तो मैंने कंट्रोल एम करके इंडेंट बढ़ा दिया। कंट्रोल शिफ्ट एम से इंडेंट डिक्रीज होगा, कंट्रोल एम से जिस पैराग्राफ को आपने सेलेक्ट किया उसका इंडेंट इंक्रीज होगा। ऊपर आप स्केल में देख सकते हैं इंडेंट यहाँ पे ऊपर बढ़ रहा है, ये इंडेंट होता है। और अगर आप कंट्रोल शिफ्ट एम प्रेस करते हो तो ये पीछे चला जाता है।
ये Shortcut keys का वीडियो तो आगे चलते रहेगा, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। और साथ ही में चैनल पे नए मेहमान हो तो चाय पी के जाइएगा, नहीं मजाक कर रहा हूँ, चाय नहीं पीना है। नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया है और बेल आइकॉन का बटन है, उस पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने, डेफिनेटली बनोगे। और साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आता है, तो एक बार ज़रूर आप डिस्क्रिप्शन में फिर से चले जाइए और वहाँ पे मेरे वेबसाइट की लिंक है जो कि आईएसओ सर्टिफाइड कोर्सेस आप घर बैठे बैठे सीख सकते हैं। आपको कोर्स कंप्लीशन का सर्टिफिकेट मिलेगा कोर्स कंप्लीट होने के बाद, और घर बैठे बैठे कंप्यूटर मास्टर बनने का मौका आपको मेरे वेबसाइट के जरिए मिल रहा है। दोस्तों मैंने किए मेरे ढेर सारे कोर्सेज लॉन्च, तो एक बार ज़रूर चेक कीजिए, अगर आपको मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ समझ में आता है तो, तो चेक कीजिएगा। फिलहाल तो वीडियो को आगे देखिएगा, कंटिन्यू करते हैं।
यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की की तरफ हम बढ़ेंगे, वो है कंट्रोल एन नया डॉक्यूमेंट। बहुत सिंपल है, control N new document, right. इसे क्लोज करना है मुझे, इस फाइल को कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज हो जाता है, ये आगे भी बता दूंगा आपको। कंट्रोल एन नया document, control O open file, आपने जो पहली फाइल बनाई थी रिसेंट फाइल्स में से ओपन करनी है या फिर ब्राउज में जाकर आप ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल ओ से ओपन होता है, कंट्रोल एफ ट्वेल्व से भी ओपन होता है, ये मैंने आपको बताया था। Control O open, control P print करना है फाइल को तो ये प्रिंट प्रीव्यू मोड आ जाता है कंट्रोल पी से प्रिंट, याद रखिए सारे शॉर्टकट कीज बता रहा हूँ। कंट्रोल शिफ्ट क्यू, ये एक शॉर्टकट की है जिससे आप क्या कर सकते हैं, इस पैराग्राफ को सिंबल में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब कंट्रोल क्यू का शॉर्टकट की है नहीं है, क्यों नहीं है I don't know, <laughs> I mean to say, but control shift Q है, दैट इज आई नो। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कंट्रोल शिफ्ट क्यू प्रेस करके ये पूरा का पूरा है ना सिंबल में कन्वर्ट हो जाता है। ये देखिए सिंबल में, अब इसका ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं है, बट कंट्रोल शिफ्ट क्यू एक शॉर्टकट की है। आप कंट्रोल क्यू की क्यों नहीं है वो आप पता कर लो, और मिली तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में नहीं कमेंट में लिख दो। <laughs> ओके, सो कमेंट में वो शॉर्टकट कीज लिख देना मिली तो। कंट्रोल आर आगे जो है P Q R, control R right alignment, ये मैंने पहले ही बताया था। कंट्रोल एस सेव, फाइल को सेव करना है कंट्रोल एस, राइट। इस फाइल को सेव करना है, सेव कर दो, जो भी नाम देना है दे सकते हैं। अगर आपने फाइल बनाई तो आपको सेव करना जरूरी है। सो कंट्रोल एस करते ही सेव का डायलॉग बॉक्स आता है और सेव बटन क्लिक, क्लिक करते ही ये फाइल आप सेव कर सकते हैं। ये बेसिकली आपको एक डायलॉग बॉक्स में नाम भी पूछा जाएगा, सब कुछ है। अब ये मेरा डायरेक्टली ऑनलाइन कनेक्टेड है इसलिए यहाँ पे मुझे इस तरह का डायलॉग बता रहा है, लेकिन आपके कंप्यूटर में कंट्रोल एस प्रेस करने के बाद कुछ इस तरह से डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। मेरा एक्चुअली डायरेक्टली ये सेव हो रहा है मेरे अकाउंट पे माइक्रोसॉफ्ट पे, लेकिन आप कंट्रोल एस प्रेस करते ही आपके पास इस तरह से डायलॉग बॉक्स आता है, कुछ वर्जन में अलग आता है जब आपका लॉगिन रहेगा तो। सो कंट्रोल एस सेव दिया हमने, उसके बाद कंट्रोल टी आता है। कंट्रोल टी वर्ड में तो बहुत कम यूज़ होता है। कंट्रोल टी अगर मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ इसको <clears throat> तो ये यहाँ पे इस तरह से इंडेंट नहीं होता है, लेकिन ये टैब पोजीशंस थोड़ी सी चेंज करता है। लेकिन एक्सेल में अगर कोई टेबल है आपके पास, ये डेटा है, इसको टेबल में कन्वर्ट करना है तो आप कंट्रोल टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंट्रोल टी ये टेबल में कन्वर्ट हो रहा है और इसके बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं। टेबल से डेटा ऑटोमेटिक कैलकुलेट होता है, ऑटोमेटिक फार्मूला अप्लाई होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है। क्वेरी भी बनाई जाती है टेबल से, जो कि मेरे एक्सेल कोर्स में मैंने डिटेल में एक्सप्लेन की है। So control T insert table in Excel, format आता है ना, रेडीमेड फॉर्मेटेड टेबल मिल जाता है आपको कंट्रोल टी रेंज सेलेक्ट करके। कंट्रोल यू अंडरलाइन, अंडरलाइन आता है, कंट्रोल यू से फिर से अंडरलाइन हट जाएगा। अंडरलाइन अगर आप देना चाहते हैं अंडरलाइन तो दे दीजिए, अगर आप नहीं लाइन मारना चाहते, लाइन मारने से मेरा मतलब है अंडरलाइन, अंडरलाइन वाली बात कर रहा हूँ, लाइन मारने का गलत मीनिंग मत लेना, हिंदी में बहुत सारे मीनिंग होते हैं भाई। <laughs> ओके, सो यहाँ पे लाइन मारो, आई मीन टू से लाइन ड्रॉ करो, अंडरलाइन लाओ। कंट्रोल वी मैंने बताया था, यू के बाद वी आता है और वी मतलब पेस्ट होता है। कंट्रोल सी जो हम करते हैं कॉपी, उसी को अगर आप दोबारा पेस्ट करना चाहते हैं नीचे कॉपी किया हुआ तो paste, control V, okay, control V paste, समझे आपको। उसके बाद आता है कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करता हूँ, ये document close. Do you want to save it? I don't want to save it. इसमें कोई इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं रखी मैंने, अनिल इज़ बैड गर्ल वाली इंपॉर्टेंट बात नहीं है, मैं इसे क्लोज करना चाहता हूँ। सो कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज के लिए पूछा जाएगा आपको और सेव करना है तो सेव कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद मैंने अगेन पैराग्राफ ले लिया और यहाँ पे ये जो कंटेंट है मुझे कट करने, यहाँ से कट, कंट्रोल एक्स कट कर दिए, लेकिन डिलीट नहीं किए, नीचे कंट्रोल वी कीजिए। कंट्रोल एक्स से एक जगह से कट होते, दूसरी जगह पे पेस्ट होते। ये एग्जांपल ले लो वैसे कि अगर आपके पास मैगजीन है और उसका कोई फोटो आपको अच्छा लगा तो आपने उसे कैंची से कट कर लिया तो मैगजीन में नहीं रहेगा, आपके पास आ जाएगा, कट पेस्ट हो गया, राइट, इस तरह से। लेकिन अगर आपने उसे जेरोक्स ले लिया तो वो कॉपी पेस्ट हो गया, राइट। कट पेस्ट और कॉपी पेस्ट में ये फर्क है। आपने कैंची से कट कर लिया, कट पेस्ट, आपने जेरोक्स बना लिया, कॉपी पेस्ट। सो यहाँ पे कट पेस्ट और कॉपी पेस्ट डेफिनेटली समझा होगा। कट करने के बाद पेस्ट करना जरूरी है, कॉपी करने के बाद भी पेस्ट करना जरूरी है, तभी तो उसका रिजल्ट पता चलेगा। और अब फाइनल दो शॉर्टकट की तरफ बढ़ेंगे जो कि सबकी फेवरेट होती है, क्योंकि लाइफ में अपनी गलतियां माफ नहीं होती है, लेकिन कंप्यूटर में अपनी गलतियां माफ होती है। इसलिए लाइफ में गलतियां कम करो या करो ही मत यार, सोच समझ के करो जो भी करना है। तो लाइफ में अंडू नहीं होता है, लाइफ में कोई भी अंडू यानी कि क्या होता है, एक स्टेप बैक। अगर आपने कंप्यूटर में गलती से ये डेटा डिलीट कर दिया और आपको भाई डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट था, आप कंट्रोल जेड बटन प्रेस करो, आ जाएगा। क्योंकि यहाँ पे वर्ड में, एक्सेल में, पावर पॉइंट में, सब जगह पे कंट्रोल जेड यानी कि undo, right, one step backward, undo. आप जितना भी देखिए, मैंने सपोज यहाँ पे बोल्ड किया, इटैलिक किया, अंडरलाइन किया, ये सारा फॉर्मेट मैंने किया ऐसा। अब मुझे अंडू करना है, control Z Z Z Z Z, सारी चीज़ें अंडू हो रही है, सारी चीज़ें अंडू, कंट्रोल जेड से ये अंडू होता है। ये देखिए मैंने जो जो चीज़ें की थी ना वो सारी चीज़ें यहाँ पे अंडू हो जाएगी। और अंडू के बाद पांडु आता है, आई एम सॉरी पांडु नहीं आता, रीडू आता है, control Y, okay, control Y यानी कि जो आपने चीज़ें अंडू की थी उसे दोबारा one step forward control Y press करके आप ले सकते हैं। So control Z and control Y favourite keys है सबकी, सब जो भी कंप्यूटर में काम करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी गलतियों को माफ़ करने का चांस मिलता है, मतलब <laughs> अंडू कर सकते हैं अपनी जो भी गलती हो गई उसे। लाइफ में मत कीजिएगा गलती दोस्तों, यही एक मैसेज मैं इस वीडियो के एंडिंग में आपको देना चाहूँगा।
सो, कैसे लगी दोस्तों ये A to Z shortcut keys? ऐसी शॉर्टकट कीज मैं बनाते रहूंगा अगर आपका सपोर्ट हमें मिला तो, मतलब आप लाइक शेयर और कमेंट करेंगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और इसके अलावा मैंने पहले भी बहुत सारी शॉर्टकट कीज का वीडियो बनाया, उन सभी की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ज़रूर चेक कर लेना। मेरे जितने भी चैनल्स है, इसके अलावा लर्न मोर मेरा चैनल है, मेरा टैली ट्यूटोरियल चैनल है, Excel tutorial channel, real tutorial channel है, बहुत सारे ट्यूटोरियल चैनल है। डिस्क्रिप्शन में आप जाकर चेक कर सकते हैं, उन चैनल की लिंक आपके लिए दी है, वेबसाइट की भी लिंक दी है मेरे, जहाँ पे I S O certified courses आप सीख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, ख्याल रखिएगा अपना, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.